कोरोना के बढ़ते प्रकोप को देखते हुए नई कंपनियां इसकी वैक्सीन की खोज कर रही हैं। इसी कड़ी में अब योग गुरु बाबा रामदेव की कंपनी पतंजलि भी कूद गई है। पतंजलि ग्रुप ने कहा है कि उसने ज़रूरी रेगुलेटरी मंजूरियों को हासिल करने के बाद मानव में covid-19 के इलाज के लिए क्लिनिकल ट्रायल शुरू कर दिया है। गौरतलब है कि पतंजलि ग्रुप की फ्लैगशिप यूनिट तमाम कंज्यूमर प्रोडक्ट और आयुर्वेदिक दवाएं बनाती और बेचती है। पतंजलि के मैनेजिंग डायरेक्टर आचार्य बालकृष्ण ने कहा कि हम यहाँ किसी इम्यूनिटी बूस्टर की बात नहीं कर रहे, यहाँ कोरोना के इलाज की बात हो रही है। उन्होंने बताया कि पिछले हफ्ते रेगुलेटरी मंजूरी मिलने के बाद कंपनी ने इंदौर और जयपुर में ये क्लिनिकल ट्रायल शुरू कर दिया है। आचार्य बालकृष्ण ने बताया कि पतंजलि ग्रुप में फरवरी 2020 से ही कोरोना के मरीजों का इलाज शुरू कर दिया था। मार्च तक पतंजलि ने कई हजार कोरोना मरीजों का इलाज किया, लेकिन ये मरीज किसी साक्ष्य आधारित क्लिनिकल ट्रायल का हिस्सा नहीं थे। अपनी खोज को इलाज के रूप में पंजीकृत करवाने के लिए हमें क्लिनिकल ट्रायल से गुजरना होगा। इसी को ध्यान में रखकर कंपनी ने क्लिनिकल ट्रायल पर रेगुलेटरी मंजूरी लेकर ये ट्रायल शुरू किया है। कोरोना के इलाज की खोज में दुनिया भर की कई कंपनियां, वैज्ञानिक और डॉक्टर्स जुड़े हुए हैं। इसमें अभी तक दुनिया की बड़ी फार्मा कंपनियों का नाम ही आ रहा था, जिनमें Gilead Sciences, Pfizer, Johnson and Johnson, Moderna, Inovio Pharma और ग्लैक्सोस्मिथक्लाइन जैसे नाम शामिल हैं। इस सूची में पतंजलि का नाम जुड़ना कंपनी के लिए एक बड़ी उपलब्धि है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.